आज हम सीखेंगे परिमेय संख्याओं का गुणन। मान लीजिए हम तीन बाल्टियाँ लेकर हर एक में ढाई लीटर पानी रखते हैं। अगर हम सभी बाल्टियों का पानी मिला ले तो हमें कितना पानी मिलेगा? यह पता करने के लिए हमें ढाई लीटर धन ढाई लीटर धन ढाई लीटर का परिणाम ज्ञात करना होगा। चूँकि हम ढाई को पाँच बटे दो लिखते हैं, इसलिए हम पाँच बटे दो लीटर धन पाँच बटे दो लीटर धन पाँच बटे दो लीटर से भी परिणाम पता कर सकते हैं। यहाँ सभी परिमेय संख्याओं का हर समान है, इसलिए हम हर समान रखकर अंशों का योग करेंगे। इससे हमें परिणाम प्राप्त होगा पंद्रह बटे दो। चूँकि यहाँ एक ही संख्या का बार बार योग किया जा रहा है, इसलिए हम इसे गुणन के रूप में भी व्यक्त कर सकते हैं। जैसे यहाँ तीन बार पाँच बटे दो दोहराई गई है, इसलिए इसे हम तीन गुणा पाँच बटे दो इस गुणन के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। हम तीन को तीन बटे एक लिख सकते हैं। अब गुणन का परिणाम प्राप्त करने के लिए हम अंशों का गुणन करेंगे, फिर हरों का गुणन करेंगे। इससे हमें गुणन का परिणाम प्राप्त होगा पंद्रह बटे दो, जिसे हम सात और एक बटे दो भी लिख सकते हैं। यानी कि तीनों बाल्टियों का पानी मिलाने पर हमें कुल साढ़े सात लीटर पानी मिलेगा। तो बताइए, अगर हमें बारह बटे सात गुणा ऋण चार का परिणाम ज्ञात करना होगा तो हम कैसे करेंगे? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही, हम बारह और ऋण चार का गुणा करेंगे, जिससे हमें परिणाम का अंश प्राप्त होगा ऋण अड़तालीस, और फिर हम हर वैसा का वैसा रखेंगे, यानी कि दिए गुणन का परिणाम होगा ऋण अड़तालीस बटे सात। सोचिए, अगर हमें दो परिमेय संख्याओं का गुणन करना होगा तो यह हम कैसे करेंगे? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। इसे हम भिन्नों के गुणन की तरह ही करते हैं, यानी कि अगर हमें दो परिमेय संख्याओं का गुणन करना हो तो हम अंशों का गुणन करते हैं, फिर हरों का गुणन करते हैं और फिर परिणाम को अंशों का गुणनफल बटे हरों का गुणनफल के रूप में व्यक्त करते हैं। आइए इसे कुछ उदाहरणों से समझें। मान लीजिए हमें तेरह बटे ऋण पंद्रह गुणा ऋण चौदह बटे ग्यारह का परिणाम ज्ञात करना है। इसके लिए पहले हम अंशों का गुणन करेंगे। यहाँ तेरह और ऋण चौदह के गुणन का परिणाम है ऋण एक सौ बयासी। फिर हम हरों का गुणन करेंगे। यहाँ ऋण पंद्रह और ग्यारह के गुणन का परिणाम है ऋण एक सौ पैंसठ और फिर हम इनके गुणन का परिणाम अंशों का गुणनफल बटे हरों का गुणनफल के रूप में व्यक्त करेंगे, यानी कि ऋण एक सौ बयासी बटे ऋण एक सौ पैंसठ। लेकिन यहाँ अंश और हर दोनों ऋणात्मक है, यानी कि यह एक धनात्मक परिमेय संख्या है। इस तरह से दिए गुणन का परिणाम है एक सौ बयासी बटे एक सौ पैंसठ।
अब सोचिए, अगर हमें चार बटे पाँच गुणा पाँच बटे चार का गुणनफल ज्ञात करना होगा तो यह हम कैसे करेंगे? यहाँ भी हम अंशों को और हरों को अलग अलग गुणा करेंगे। चार गुणा पाँच बराबर बीस और पाँच गुणा चार बराबर भी बीस ही है। इस तरह से परिणाम होगा बीस बटे बीस, यानी कि एक। इस तरह अगर किन्हीं दो परिमेय संख्याओं के गुणन का परिणाम एक आता हो तो वे एक दूसरे की व्युत्क्रम यानी रेसिप्रोकल होती है। इन दोनों परिमेय संख्याओं को देखकर आप यह भी समझ सकते हैं कि किसी संख्या का व्युत्क्रम उस संख्या के अंश और हर को परस्पर बदलने से प्राप्त होता है। जैसे ऋण पाँच बटे छह का व्युत्क्रम है छह बटे ऋण पाँच, जिसे ऋण छह बटे पाँच से भी व्यक्त कर सकते हैं। परिमेय संख्याओं का विभाजन करते समय व्युत्क्रम का बड़ा महत्व होता है। इसे हम परिमेय संख्याओं का विभाजन सीखते हुए समझेंगे। अब आप इस प्रश्न को हल करने का प्रयास कीजिए। किन्हीं पाँच परिमेय संख्याओं का व्युत्क्रम ज्ञात कीजिए। आज हमने सीखा परिमेय संख्याओं का गुणन। अगले वीडियो में इनसे संबंधित उदाहरण देखेंगे।